Hello everyone, welcome to the Exam Tym. तो भाइयों स्वागत है आपका आज के इस शानदार से सेशन में। और आज मैं तुम्हें बताने वाला हूँ वो पाँच इंपॉर्टेंट टिप्स जो कि कहीं ना कहीं तुम्हें मदद कर सकते हैं B.COM ENTRANCE क्रैक करने में। चाहे तुम कहीं का भी B.COM ENTRANCE दो, कहीं का इन द सेंस कि तुम B H U B.COM ENTRANCE दे रहे हो, DU B.COM ENTRANCE दे रहे हो, इवन CUCET ही क्यों ना तुम देने वाले हो, तो ये टिप्स तुम्हें मदद कर सकती हैं in cracking B.COM ENTRANCE exams. तुम्हें करना क्या है, इन टिप्स को तुम कॉन्स्टेंटली फॉलो करो, साथ ही साथ अपने स्टडीज़ को कॉन्स्टेंट मैनर में बढ़ाते चलो। तो कौन-कौन से वो टिप्स हैं उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले मूव करते हैं अपने टिप नंबर वन पे, जो कि है syllabus is the key. Number one tip जो कि मैक्सिमम बच्चे इग्नोर करते हैं, विदाउट सिलेबस वो अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर देते हैं। क्यों सर, क्यों सिलेबस ही क्यों इंपॉर्टेंट है? यार देखो, सिलेबस जो होता है वो कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स के लिए, किसी भी स्टूडेंट्स के लिए वो रोड मैप की तरह काम करता है। तुम्हें किस डायरेक्शन में मूव करना है, किधर जाना है, ये तुम्हें कौन बताएगा यार, सिलेबस बताने वाला है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम अकाउंटिंग की बात करें तो अकाउंटिंग में जैसा कि तुम्हें मालूम होगा फाइनेंशियल अकाउंटिंग पूछा जाता है, ठीक है, स्पेशलाइज्ड अकाउंटिंग के कुछ क्वेश्चंस तुम्हारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो तुम्हें ये मालूम होना चाहिए कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग के कौन-कौन से चैप्टर तुम्हारे B.COM ENTRANCE exams में पूछे जाने वाले हैं। अगर ये चीज़ तुम्हें पता ही नहीं रहेगा तो तुम तो कोई सा भी चैप्टर उठा के पढ़ लोगे। ये तो ये हो, ये बात हो गई ना कि किधर भी किसी डायरेक्शन में भागे जा रहे हैं, तो वैसा नहीं होता है। सबसे पहले तुम्हें हर एक सब्जेक्ट के सिलेबस की, अ, प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए। तुमने सिलेबस सारे नोट कर रखे हो, ये इंपॉर्टेंट है। फिर तुम टॉपिक वाइज अपने पढ़ाई को करो। इससे ये होगा कि तुम्हें फील होगा, अंदर से ये फील होगा कि यार हाँ, हम अपने टॉपिक्स को प्रॉपर मैनर में कंप्लीट करते जा रहे हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि किसी साइड भी भागते जा रहे हैं, कभी ये चैप्टर कर लिए, कभी वो चैप्टर कर लिए। एक सीक्वेंस वे में, एक सीक्वेंस मैनर में तुम हर एक चैप्टर को करते जाओगे। ये किसके थ्रू पॉसिबल हो पाएगा? सिलेबस के थ्रू। तो ये इंपॉर्टेंट है कि तुम सिलेबस को बहुत ही ध्यान से केयरफुली एनालाइज करो और पढ़ो। दूसरा, क्योंकि सिलेबस स्टूडेंट्स के लिए रोड मैप की तरह होता है, तुम्हारे स्टडीज़ को बेहतरीन बनाने में सिलेबस मदद कर रहा होता है, तो इस चीज़ का यार ध्यान रख लेना। नेक्स्ट आगे बात करते हैं टिप नंबर सेकंड की, जो कि है sources. Sources in the sense कि सर कहाँ से पढ़े। आपने ये बोल दिया सिलेबस देख लो, ठीक है सर सिलेबस हमने देख लिया, आपने हमें सिलेबस भी बता दिया, लेकिन करे तो करे कहाँ से करे। तो number one source books. Sir कौन से बुक्स? क्लास इलेवन और ट्वेल्थ के एकेडमिक बुक्स उठाओ सबसे पहले, उसमें जो भी टॉपिक्स दे रखे हैं उसको देख, उसे, उसको देख लो तुम एक बारी, ठीक है। साथ ही साथ कुछ स्टडी मटेरियल का इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि तुम्हारे वेरियस गाइड्स हो गए, बहुत सारे गाइड्स मार्केट में अवेलेबल हैं, बहुत सारे मैं बोल रहा हूँ मार्केट में अप्रॉक्स दो से तीन गाइड्स तुम्हें देखने को मिलेंगे। तो उनमें से तुम्हें कुछ one of the best guides को सेलेक्ट करना होगा।
जो कि तुम्हें मदद कर सकते हैं उन एडिशनल टॉपिक को मगअप करने में, ठीक है। तो सबसे पहले तुम क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के बुक्स को देखो, पी वाई क्यूज एनालाइज करो, जिस भी यूनिवर्सिटीज़ के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, इलाहाबाद के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या पर्टिकुलरली बी एच यू की अगर बात करूँ तो उनके पाँच साल के पेपर को एनालाइज करो, देखो कौन से टॉपिक से कहाँ से क्वेश्चंस निकल कर आ रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर लाइन एंड स्टाफ क्वेश्चंस आ रहा है लाइन एंड स्टाफ ऑर्गेनाइजेशन से, तो ये इंपॉर्टेंट है कि तुम ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर टॉपिक पे भी कमांड लो, ठीक है। तो जैसे कि मैंने तुम्हें बताया कि एग्जाम्स में लाइन एंड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, मैट्रिक्स ऑर्गेनाइजेशन, इन सबसे क्वेश्चंस बन रहे हैं, तो उस टॉपिक को तुमने कर लिया वेरियस गाइड्स के थ्रू या फिर इंटरनेट के थ्रू, जो कि अभी सबसे बड़ा सोर्स है तुम्हारे लिए, हर एक चीज़ इंटरनेट पे डिजिटली अभी अवेलेबल है, ठीक है। वेरियस गाइड्स का इस्तेमाल कर सकते हो। तो टिप नंबर टू ये हो गया कि तुम वेरियस बुक्स का इस्तेमाल करो, स्टडी मटेरियल का इस्तेमाल करो। तो अभी तक हमने दो टिप की बात कर ली, जिसमें से सबसे फर्स्ट था तुम्हारा क्या था, याद है यार, भूल गए, syllabus. Syllabus is the road map for the student. तो सबसे पहले सिलेबस को प्रॉपरली एनालाइज करो, देखो कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स बन रहे हैं, कौन कौन से टॉपिक्स बन रहे हैं, उसमें तुम मार्क कर सकते हो कि कौन सा तुम्हारा रेड जोन है, ग्रीन जोन है, ठीक है, या ऑरेंज जोन भी कंसिडर तुम कर सकते हो। ये हो गया टिप नंबर टू। बात करें अपने नेक्स्ट टिप की, जो कि है टाइम टेबल। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर टाइम टेबल वेस्टेज होता है, कुछ भी नहीं होता है टाइम टेबल, हम टाइम टेबल बनाते हैं और उसे फिर पेज फाड़ के कचरे के डब्बे में दूसरे दिन ही फेंक डालते हैं। गलत है भाई, तुम गलत, तुम्हारा अप्रोच ही गलत है, इसीलिए वो तुम्हारा टाइम टेबल का पेज अगले दिन कचरे के डब्बे में मिलता है। तुम गलत टाइम टेबल बना रहे हो। मैं थोड़ी ना तुम बोल रहा हूँ बोल रहा हूँ कि तुम एक प्रॉपर टाइम टेबल बनाओ फिर उसे पेस्ट कर दो दीवार में या कहीं पे भी पेस्ट कर दो। मैं तुम्हें सिंपली ये बोल रहा हूँ एक प्रॉपर शेड्यूल तैयार करो कि तुम्हें दिन में कितने घंटे पढ़ने हैं। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर घंटे के अकॉर्डिंग थोड़ी ना पढ़ना चाहिए, सर टॉपिक्स कितने कवर अप हो रहे हैं उसके अकॉर्डिंग पढ़ने जा रहे हैं। सही हो, बिल्कुल तुम सही हो, लेकिन ये भी मैटर करता है कि तुम कितने घंटे के सिटिंग आवर्स लगा रहे हो। मेरे अकॉर्डिंग, मैं जैसे कि तुम्हें बताने वाला हूँ, मेरे दोस्त ने भी मुझे सजेस्ट करा था ये कि दिन में तुम दो शेड्यूल्स तैयार करो, ठीक है, दो बार की तुम सेटिंग लगाओ दो दो घंटे की, दो घंटे सुबह के रख लो, दो घंटे शाम के रख लो, और जो एक एडिशनल तुम्हारा वन आवर निकल कर आएगा, एडिशनल वन आवर सर, जैसे कि मैंने यहाँ पे मेंशन किया है ना, study a high quality four to five hours, चार घंटे तुम्हें फिक्स रखने, सुबह के दो घंटे, शाम के दो घंटे। तुमने दो सब्जेक्ट्स का कॉम्बो बना लिया, सुबह में पहला सब्जेक्ट पढ़ लिया और शाम में वो दूसरा सब्जेक्ट पढ़ लिया। दोपहर का मैं बोल रहा हूँ तुम्हारे पास वो जो बोनस टाइम रहेगा, दोपहर में बैठ के मच्छर तो नहीं मारोगे ना, दिन भर फोन तो नहीं चलाओगे, जो तुम्हारा दोपहर का एडिशनल टाइम है उसमें तुम कुछ सेलेक्टेड चैप्टर्स को देख सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर तुम सुबह के आठ बजे पढ़ रहे हो बिजनेस मैनेजमेंट, ठीक है, सुबह के आठ से दस तुम बिजनेस मैनेजमेंट पढ़ रहे हो, ठीक है सर, ये तो फिक्स रहेगा तुम्हारा। फिर रात में तुम अकाउंटिंग लेके बैठे हुए हो, ये तुम्हारा हो गया दो घंटे का, दो घंटे का। अब एक चीज मैं बता रहा हूं, कुछ भी हो जाए, तूफान आ जाए, आंधी आ जाए, घर में रिश्तेदार आ जाए, कुछ भी हो जाए, ये तुम्हारा इधर से उधर नहीं होना चाहिए, तुम्हारा ये फिक्स रहेगा ही। इंपॉर्टेंट है, तुम कितने घंटे पढ़ रहे हो ये मैटर नहीं करता है, तुम कांस्टेंट रेगुलर हो ये मैटर करता है। तो ये फिक्स रहेगा। अब तुम्हारे पास दोपहर में टाइम है, टाइम ही होगा, मेरे पास जब टाइम है तो तुम्हारे पास ही क्यों ना टाइम होगा। तुम उस दो घंटे में कोई भी एक सब्जेक्ट या उसी सब्जेक्ट के कुछ क्वेश्चंस देख लिए, रिवाइज कर लिए, वो एडिशनल आवर तुम निकाल सकते हो। तो पहला पॉइंट कि एक स्टडी है high quality four to five hours. देखो होता क्या है कि मैं जब कुछ स्टूडेंट से बात करता हूँ तो वो बोलते हैं सात घंटे आठ घंटे भैया पढ़ाई हो जाती है, लेकिन जब बात आती है इफेक्टिव हाई क्वालिटी पढ़ाई की तो वो भी जानते हैं कि उनकी प्रोडक्टिव, प्रोडक्टिव पढ़ाई जो है वो दो से तीन घंटे की हुई। तो मैं तुम्हें बोल रहा हूँ कि दिन तुम दिन के बस चार घंटे पढ़ो, बस चार घंटे। अगर अभी से तुम चार से पाँच घंटे भी टाइम दे रहे हो, सफिशियंट है भाई, बात मानो, ट्रस्ट करो मेरे पे, ठीक है। दो सब्जेक्ट्स के कॉम्बो बना लो और उसे अल्टरनेट डेज पे कवर करो। For example business management accounting पहले डे का ये हो गया, दूसरे दिन में तुम चाहो तो उसे शिफ्ट कर सकते हो इन बिजनेस एनवायरनमेंट और इकोनॉमिक्स, ठीक है, क्लियर है, ठीक है। तुम्हें डेली बेसिस पे टारगेट सेट करने होंगे कि यार मुझे आज मैनेजमेंट का प्लानिंग चैप्टर उखाड़ना है, अकाउंटिंग में ट्रायल बैलेंस कवर अप करना है, तो ये चीज़ तुम लेकर चल सकते हो। ये रहा टिप नंबर थ्री कि मेक प्रॉपर शेड्यूल, तुम्हें ये चीज़ करनी है, ये प्रॉपर, ये तुम्हें ट्रेडिशनली नहीं फॉलो करना है कि तुम चार्ट बनाओ उसमें दो घंटे इकोनॉमिक्स, दो घंटे अकाउंट्स, चार घंटे ये, आठ घंटे वो, ऐसा नहीं करना है भाई, ठीक है। टिप नंबर फोर पे मूव करते हैं, that is practice and revision. Most important tool हो सकता है तुम्हारे एग्जाम्स के लिए। वीकली रिवीजन और वीकली टेस्ट बहुत ही यार इंपॉर्टेंट है। तुमने सात दिन में, सॉरी छः दिन में जो भी पढ़ाई की, तुम उसे वीकेंड्स पे या मान के चलो तुम सैटरडे संडे को वो तुम उसे रिवाइज कर सकते हो और तुम उसे टेस्ट के अंदर ला सकते हो। क्यों इंपॉर्टेंट है सर? क्योंकि देखो तुम सिर्फ पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे, कभी टेस्ट नहीं दोगे, रिवाइज नहीं करोगे, तो तुम्हें लगेगा हम तो प्रो लेवल पे भाई साहब बैठे हुए हैं, ठीक है। ये तुम्हारे अंदर मेंटेलिटी आएगी कि हम प्रो हैं, लेकिन रियलिटी में क्या रहोगे, तुम नूब रहोगे, क्योंकि तुमने बस पढ़ाई की है, तुमने बस कंसेप्ट्स बनाए, तुमने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करके कमांड लिए ही नहीं है। तो ये चीज़ दिक्कत क्रिएट कर सकती है कि तुम रिवाइज करो जो भी तुमने स्टडी करा है वीकली बेसिस पे। तुमने एक हफ्ते में छः दिन में तुमने जो भी पढ़ाई की है, तुम at the end of the week तुम उसे रिवाइज कर रहे हो और उस पर एक टेस्ट भी लगा रहे हो, ठीक है। और टेस्ट लगाने के बाद तुम्हें अपने स्ट्रेंथ और वीकनेस को एनालाइज करना भी इंपॉर्टेंट है। कुछ बच्चे क्या करते हैं, ठीक है हमने पढ़ लिया, कंसेप्ट्स बना लिए, टेस्ट भी दे दिया, टेस्ट को ठंडे बस्ते में रख दिया, वो देखे ही नहीं उनकी कहाँ गलती हुई, उन्होंने उसे एनालाइज ही नहीं किया। ये एक बड़ी मिस्टेक साबित हो सकती है तुम्हारे प्रिपरेशन के स्टेज में। सो इस चीज़ का ध्यान रखना, टिप नंबर फोर तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
टिप नंबर फाइव जो कि कह सकते हो मोस्ट ट्रस्टेबल सोर्स हो सकता है। देखो यहाँ पे सूट्स लिख दिया गया है, यहाँ पे सोर्स होगा। Most trustable source for your preparation. Previous year paper का एनालिसिस करना इंपॉर्टेंट है। भले ही अभी के टाइम में तुम्हें यूट्यूब पे हर यूनिवर्सिटी के previous year paper already analysed मिलेंगे, ठीक है, ऑलरेडी परोसे हुए तुम्हें मिलेंगे, लेकिन जब तक तुम खुद से मेहनत नहीं करते हो उन प्रीवियस ईयर पेपर पे, तब तक तुम्हें वो परोसा हुआ खाना मीठा नहीं लगेगा, मीठा इन द सेंस कि टेस्टी नहीं लगेगा, ठीक है। तो तुम्हें खुद से उन सारे प्रीवियस ईयर पेपर्स को प्रॉपरली एक से दो बार एनालाइज करना होगा, मगअप करना होगा, तब जाकर तुम कमांड ले पाओगे अपने B.COM ENTRANCE के सब्जेक्ट्स पे। तो टिप नंबर फाइव क्या कहता है, make an analysis of a previous year paper. Important है भाई साहब, क्योंकि प्रीवियस ईयर पेपर ही वो बेस होते हैं, वो ट्रस्टेबल सोर्स होते हैं जिसपे हम पूरी तरह से ट्रस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कुछ पांच टिप्स हैं जो कि तुम्हारे B H U B.COM ENTRANCE को क्लियर करने में मदद कर सकते हैं। Tip number one syllabus, tip number two sources को तुम्हें देखना है, टिप नंबर थ्री टाइम टेबल्स बनाने हैं, tip number four practice and revision करना है, और आखिरी टिप जो कि है प्रीवियस ईयर पेपर। सो ये टिप्स अगर तुम्हें क्या जैसे भी लगे तुम कमेंट सेक्शन में बताना। अगर तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम यार हो रही है एंट्रेंस एग्जाम्स के प्रिपरेशन के दौरान तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करो, मैं उसे नेक्स्ट वीडियो में लूंगा, कोशिश करूंगा कमेंट में ही तुम्हारे सॉल्व करूं। और जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं for B H U B Com entrance exam या फिर CUCET B.COM entrance exam, वो हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ये रहे हमारे कोर्स के फीचर्स, ये सारे फीचर्स हैं हमारे कोर्स के, जो कि बहुत ही बेहतरीन है, जो कि बाकियों से तुम्हें अलग बनाने में मदद करने वाले हैं। तुम इसे परचेज कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में परचेज लिंक दिया गया, डायरेक्टली तुम वहाँ जाके उसे परचेज कर सकते हो। कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए कोर्स के रिगार्डिंग, प्रॉब्लम्स तुम्हें फेस करने को मिल रहे हैं, दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे तुम मुझे मैसेज भी कर सकते हो। साथ ही साथ ये रहा हमारा टेलीग्राम चैनल, तुम इसे भी ज्वाइन कर सकते हो। तो बेहतरीन कोर्स है, इसमें तुम्हें हार्ड कॉपी बुक मिलेंगे, कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स होंगे, Pro Test Series होगी, वीकली टेस्ट सीरीज होंगे, डाउट सेशंस होते हैं इसके अंदर, लास्ट मोमेंट रिवीजन सीरीज वहाँ प्रोवाइड किए जाते हैं, वेरियस पी डी एफ्स, पी पी टीज। और वहीं रिजल्ट्स की बात करें तो हमारे रिजल्ट्स यार बहुत ही शानदार होते हैं, तुम जाकर देख सकते हो यूट्यूब पे। और कोई भी इंफॉर्मेशन है, कोई भी डाउट है तुम्हारे अंदर चल रहा, कुछ भी चाहिए हो इन्फॉर्मेशन यार, तुम इस पर बेझिझक कॉन्टैक्ट कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.